एक बूढ़े आदमी और एक छोटा बच्चा। एक बार की बात है, एक बूढ़ा आदमी एक पार्क में बैठा था। वह बच्चों को खेलते हुए देख रहा था और मुस्कुरा रहा था। उसे याद आया कि जब वह छोटा था तो वह भी ऐसे ही खेला करता था। लेकिन अब वह बूढ़ा हो गया था और उसके पास कोई नहीं था। वह बच्चों को देखकर खुश हुआ, लेकिन उसे भी एक अजीब सी उदासी भी महसूस हुई। उसे अपने अकेलेपन का एहसास हुआ और वह दुखी हो गया। तभी एक छोटा बच्चा उसके पास आया और उससे पूछा, दादाजी, आप क्यों उदास हैं? बूढ़े आदमी ने कहा, मैं अकेला हूँ, मेरे पास कोई नहीं है। बच्चा बोला, लेकिन दादाजी, आपके पास तो मुझे है। बूढ़े आदमी ने बच्चे को देखा और मुस्कुराया। उसने कहा, तुम सही हो, मेरे पास तुम हो, तुम मेरे लिए बहुत मायने रखते हो। बच्चा खुश हो गया। उसने बूढ़े आदमी को गले से लगा लिया और कहा, मुझे तुमसे बहुत प्यार है, दादाजी। बूढ़े आदमी ने भी बच्चे को गले से लगा लिया। वह बहुत खुश था कि अब उसके पास कोई था। वह बच्चे के साथ खेला और उसके साथ बातें की। वह बहुत खुश था। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हम सभी को प्यार और देखभाल की ज़रूरत है। चाहे हम कितने भी बड़े क्यों न हो, हम सभी को एक दूसरे की ज़रूरत है। हमें दूसरों के साथ प्यार से पेश आना चाहिए और उन्हें खुश करना चाहिए। यह कहानी भी हमें यह सिखाती है कि हम कभी भी हार नहीं मानने चाहिए। चाहे हमारे जीवन में कितनी भी मुश्किलें क्यों न हो, हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए। हमें हमेशा उम्मीद रखनी चाहिए कि चीज़ें बेहतर होंगी। यदि आप अकेलापन महसूस कर रहे हैं तो इस कहानी को याद रखें। याद रखें कि आप अकेले नहीं हैं और हमेशा आशा है। आप हमेशा दूसरों से प्यार और समर्थन पा सकते हैं।